सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब channel को और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।
चार फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को मुंबई में जन्मी अभिनेत्री urmila matondkar आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। इन्हें बॉलीवुड की सबसे चर्चित अभिनेत्रियों में से एक माना जाता है। इन्होंने बॉलीवुड में एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम किया है, जो कि बहुत सफल रही। इनकी खूबसूरती का हर कोई दीवाना रहा। इनका विवाह साल 2016 में बिजनेसमैन मोहसिन अख्तर मीर से हुआ था। urmila matondkar आज भी बॉलीवुड में एक्टिव हैं। आज हम आपको बॉलीवुड की मशहूर अभिनेत्री urmila matondkar की पांच ऐसी सस्पेंस फिल्मों के बारे में बताने वाले हैं, जिसे आपको ज़रूर देखना चाहिए। ये फिल्में देखने पर आपको आखिरी तक सस्पेंस बना रहता है। नंबर एक पर है भूत। साल 2003 में आई यह फिल्म सस्पेंस से भरपूर है। फिल्म में एक विवाहित जोड़ा एक फ्लैट में रहने जाता है। वो फ्लैट एक आत्मा से प्रेताभित रहता है। पत्नी को वो आत्मा पागलपन की ओर ले जाता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि उसमें एक छोटे बच्चे की आत्मा रहती है, जिसकी किसी कारण मृत्यु हो जाती है। इसमें मुख्य भूमिका में बॉबी देओल और urmila matondkar हैं। नंबर दो पर है कौन। ये फिल्म साल उन्नीस सौ निन्यानवे में आई थी। इस फिल्म में एक महिला शाम के समय जब टेलीविज़न देख रही होती है तो खबर दिखाई जाती है कि एक सीरियल किलर छूटता है। तभी उसके घर की घंटी बजती है और जब वह दरवाज़ा खोलती है तो वो एक अजनबी आदमी उसके घर के दरवाजे के पास खड़ा दिखता है। इस फिल्म के मुख्य किरदार सुशांत सिंह, urmila matondkar और मनोज बाजपेयी हैं। नंबर तीन पर है not a love story. ये फिल्म साल 2011 में आई थी। ये फिल्म क्राइम और डर से भरपूर है। इस फिल्म में दिखाया जाता है कि साल 2008 में एक नीरज ग्रोवर की हत्या हो जाती है। उस हत्यारे का पता नहीं चलता है, लेकिन बहुत जांच पड़ताल से आखिरी में दो लोगों की गिरफ्तारी होती है। इसके मुख्य किरदार माही गिल, urmila matondkar और दीपक डोबरियाल हैं। नंबर चार पर है ब्लैकमेल। साल 2018 में आई यह फिल्म भी सस्पेंस से भरपूर है। इस फिल्म में देव नाम का एक व्यक्ति जो कि अपनी पत्नी से तलाक ले लेता है। उसका कहना यह होता है कि उसकी पत्नी और उसका मित्र रंजीत एक साथ मिलकर उसे धोखा दे रहे हैं और फिर वो भी दोनों को बदला लेने के लिए सोचता है। इसमें urmila matondkar, irrfan khan और ओमी वैद्य मुख्य भूमिका में हैं। नंबर पाँच पर है ek haseena thi. साल 2004 में आई ये फिल्म बहुत चर्चित फिल्म थी। इस फिल्म में सारका नाम की एक लड़की को एक अजनबी व्यक्ति से प्यार हो जाता है और वो अवैध हथियार रखने के लिए सारका को कहता है, जिसके कारण सारका को जेल हो जाती है। सारका जेल में बदला लेने के लिए निकल पड़ती है।
इसकी मुख्य भूमिका में सैफ अली खान, urmila matondkar और आदित्य श्रीवास्तव हैं। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।